धोरण छ, प्रक्रण छ, मौर्य योग, चंद्रगुप्त अने समराट अशोग रवीवार हवा थी सोसाइटीना सौव बाळको मैदान मा क्रिकेट रमवा भेगा थया भव्याने जल्पे टीम पाड़ी बैटिंग के बॉलिंग नक्की करवा माटे सिक्को उचालेो जल्प बोलियो, किंग, सिक्को हवा माथी नीचे जमीन पर पड़ियो किंग पड़ियो, इटले जल्पे बैटिंग मांगी बाजुमा उभेलो हेतांश बोली उठियो सिक्का पर आपेली आ सीनी आकृती क्या ते लिदी हशे भव्याये तेने समझावेो सिक्का पर आपेली सीनी आकृती एटले किंग सारनाथ ना विशाल स्थंब पर आ सीनी आकृती स्थापित करवामा आवेली छे आ स्थंब ने मोर्य वन्ष ना समराट अशोक द्वारा निर्मान करवामा आवयोहतो भारते तेने राश्रिय प्रतीक तरीके स्विकारेल छे मौर्य वन्ष स्थापक अने शासक 1. चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वन्ष ना स्थापक 22. पूर्वे 321 थी 227 बालपणमा राजा राजानी रमत्रमता चंद्रगुप्त नो हीर पार्खीने प्रक्षशीला ना कौटिल्य गोत्र ना आचार्य विश्णों गुप्ते इटली कि चानक्य प्रक्षशीला लई जै तेने शस्त्र अने शास्त्रों नी तालीम आपी चानक्यनी तालीमनी मदद अने मार्ग दर्शन थी चंद्रगुप्त मौर्य इस्वी सेन पूर्वे 321 मा नंद वंश ना अंतिम सम्राड धननन्दने हरावी ने मघद नी गादी संभाली मौर्य वंश नी स्थापना करी चाणक्य नी राजनीती अने वहिवट अंगेनी कुशडतानो संपूर्ण लाब चंद्रगुप्त ने मलेओ चाणक्य द्वारा लखायेला अर्थ शास्तर नामना ग्रंथ माथी ते समयीनी राजकिय आर्थिक अने सामाजिक जीवननी माहिती मली रहे छे चंद्रगुप्त नी तमाम सिध्धियों मां चानक्यना मुझसुदी गिरीवाडा मार्ग दर्शने घणों महत्वनों भाग भजवियो हतो ग्रीक राजा सेल्युक्स निकोतरने हरावीने चंद्रगुप्ते चार प्रदेशों काबुल, कंधार, हेराद औने बलुचिस्तान जीत्या हता चंद्रगुप्त नी बाहदुरी थी प्रभावित्थाई सेल्युक्से पोतानी पुतरी हेलेनाने चंद्रगुप्त साथे परणावी औने पोताना राजदूद मेगेस्थनेस ने तेना दर्बार मां मोकलियो पाटली पुत्रमा रोकाण दर्म्यान मेगेस्थनेसे लखेल पुस्तक, इंडीका माथी मगत सामराज्यना पाटनगर अने एना वैवट विशेनी अगत्यनी अने आधार भूत जानकारी मले छे राज्यविस्तार पश्चिम भारत पर पण एनी सत्ता हती सवराश्रमा पण तेनू शासन होवानू तथा पुष्य गुप्त नामना वैश्य अमात्यने त्याना राश्रिय एटलेके राज्यविस्तारीके निम्या होवानू आधारोमा जणावेल छे सवराश्रमा आवेल गिरी नगर जुना घड़ना गिरनार परवत्माथी निकडती नदियो पर बंध बांधीने पुष्य गुप्ते सुदर्शन तलावनू निर्मान करावियू हतूं दक्षिन भारतना कोंकन, करनाटक, महराश्र वगेरे प्रदेशों पन मगद सामराज्य नो एक भाग हता। वाईव्य मा छेक पश्चिम गांधार, अफगानस्तान सुदीना प्रदेशों पन चंद्रगुप्तनी सत्ता हे ठड़ हता। आम समगर भारत पर मौर्य सामराज् प्रवर्तती हती। जानवाजेवूं राजदूत एलची। एक राज्य नो बीजाराज्य मा मोकलवामा आवतो प्रतिनी धी। भारत मा आवेल अन्य देशों नी एलची कचेरियों ना कार्य विशे तमारा शिक्षक पासे थी जानकारी मिढवो। चंद्रगुप्ते तेना जीवन नो अन्तिम समय जैन मुनी भद्र बाहु साथे मैसूर हाल करनाटक ना श्रवन बेल गोडामा वितावेव हतो। इस वीशन पुर्वे बसो सत्ताणों मा तेम रुत्तियु पाम्यो। चंद्रगुप्ते 24 वर्ष राज्य करियानू अने 4 वर्षों मा तेने जैन धर् जैन पुराणों मा थी मली आवेचे। भारतमा मौर्य वंचनी स्थापना पहलानो इतिहास आध्य इतिहास तरीके उलखवामा आवेचे। मौर्य वंचनी स्थापनानी चोक्कस अने आधार भूत माहिती विवेद स्त्रोतों मा थी मली रहेचे। चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा विश्णु गुप्त चानक्यानी मदथी स्थाप्पामा आवेलू मौरिय सामराज्य भारतनू प्रथम एतिहासिक सामराज्य कहवाये छे। दीप वन्ष अने महावन्ष, बौध ग्रंथो, सिलोन। चार, मुद्रा राक्षस, नाटक, विशाक दत। आउप्रांध मौरिय समराज्य कोत्रावेल शीला लेखो, स्थांब लेखो, गुफा लेखो, स्थूपो अने विहारो वगेरे माथी पन एतिहासिक माहिती प्राप् होई, तो तमे के विरीते मेढवो छो? ग्रांड ट्रंक रोड, जी टी आर, एशिया खंडनो सवथी जुनो अने लांबो मुख्य रोड छे, आ रोडनो निर्माण सव प्रथम चंद्रगुप्त मौर्यना समय मा थयू हतू, ते तामर लिपित थैने तक्षशीला अने तक्षशीला थी मध्य एशिया ने जोडतो ह ते समय गंगाना मैदान थी गंधार सुधी आ रोड विस्तरेलो हतो, शेर्षा शूरी ए ओताना शासनकाल मा आ रोडनु पुन्ह निर्माण करावियू हतू, अंग्रेज शासनकाल दर्म्यान डेल हाउजी ए कौलकत्ता थी पेशावर सुधी आ रोडनु पुन्ह समय मा आ रोड दिल्ली थी कौलकत्ता सुधी ना राश्रिय धोरिमार्ग थी ओडखाये चे। तेनी भेड पुत्र अशोक ने आपी एज बिंदुसार नी मोट्टामा मोटी सिध्धी गणाये छे। बिंदुसार ना शासनकाल मा राजकुमार सुषिम नी तक्षशीला ना अने राजकुमार अशोक नी अवंतिना राश्रिय राज्यपाल तरीके निम्णुक थै हती। सुषिम ना समय मा तक्षशीला मा थैल बढ़वा ने नियंत्रित करवा मा ते निश्वळ रहो। जारे अशोके आकार्य सफलता पुर्वक पार पाड़ी बढ़वो दबावी दिधू। बिन्दु सारे तेना शासन कालमा कोई नवो प्रदेश जीतियों न हतो। परंतु ग्रीक राज्यों साथेना मैत्री भर्या संबंधों जाल्वी राख्या हता। तेने मगदनी गादी पर लगभग 25 वर्ष सुधी राज्य कर्यूं। 3. समराट अशोक इसवीजन पुर्वे बसो तो तेर थी, इसवीजन पुर्वे बसो बतरीस। राज्य विस्तार मा वधारों करयो। मगदनी पाडोशमा आवेल कलिंग हालनों ओडिशा, नंद राजाओना समयमा मगद सामराज्य नोज एक भाग हतु। परंतु मौर्य शासननी स्थापना समय ते स्वतंत्र थाई गयेलू। कलिंग ने फरीथी मगद सामराज्य नोज भाग बनाववानी महत्व कांग्षा राखनार अशोके राज्य अपिशेक पचीना आठमा वर्षे। कि इसवी संपूर्वे 261 कलिंग ना राजा जयंत सामय युद जाहेर करियू। आ युद मा अशोकनो विजय थयो। युद मा विजय मेढवया बाद युद भूमी अने नगर मा फरता अशोके बधेच दुख अने शोकनो वातावरण जोयू। युद मा थयल खुवारी अने स्त्रियो बालकोने रडता जोयने कलिंग पर मेढवेली जीतनो आनंद आसरी गयो। अशोकना मननी शांती हणाई गय। युद मा थयली खुवारीने कारणे अशोकना रदयमा भारे संताप अने पश्चातापनी लागनी जन्मी। युद नी निरर्थकता समझाई जवाने कारणे कलिंगनो युद तेना जीवननो अन्तिम युद बनी रयू। बहुद साधु उपगुप्तना उपदेश थी तेने शस्त्रोंनो त्याक करी शास्त्रोंनो शरण लिधू। बहुद धर्मंगी कार करी अशोक राज द्वारी पुरुष माथी धर्मानो रागी अशोक बनी गयो। अशोक पहलो एवो शासक हतो जेने शीला लेखो द्वारा पोतानो संदेश प्रजासुदी पहुचाडवानो प्रयत्न कर्यो। अशोक ना मुट्टा भाग ना अभिलेखोनी भाषा, प्राक्रुद अने लीपी ब्राम्मी छे। ब्राम्मी लीपी आदोनेक भारतनी मुट्टा भाग नी लीपियो ब्राम्मी लीपि माथी विक्सी छे। अहीं तमे अ अक्षर जुदी-जुदी लीपियों मा जोई शको छो. कलिंगना युधनू वरणन करतो अशोकनू शीला लेक कलिंगना युधनू वरणन करता अशोके ओताना कलिंगना शीला लेक मा लखाव्यूं छे के राजा बन्याना आठ वर्ष पची मैं कलिंग पर विज्जय मेडवियो लगभग डोड लाख लोको कैत कराया एक लाख थी वधू लोको मार्या गया एना थी मने अपार दुख थयूं छे जे लोको पोताना सगा संबंधियों अने मित्रोंने खूब चाहे छे तथा पोताना दासो अने ब्रुतको प्रते दयावान होई छे ते पण युध्म मार्या जाये छे अथवा पोताना सनेही जनोंने होई बैसे छे तेना थी मने पष्चाताप थयू रयो छे हवे में धम पालन करवानों अने अन्य लोकोने तेनो उपदेश आपवानों निश्चाय करेओ छे हुँ मानू छुँ के धमना माध्यम थी लोकोना दिल जित्वा ए जबर जस्ती थी विजय मिलववा करता वधारे सारूं छे हुँआ अभिलेक भविश्य माटेक संदेश रुपे कोत्रावी रयोचु के मारा पची मारा पुत्रो अने पवत्रो पण युद न करे धमनो फैलावो केविरिते करीशकाय ते अंगे तेमणे विचार्वूं जोईए धम संस्क्रुत शब्द धरमनो प्राक्रुत रूप छे विचारो तलिंगना युद पची अशोकना विचारो मा शूं परिवर्त नावियों? गुजरातना जुनागण मा गिर्नार परवत तरफ दामोदर कुंड जता अशोकनो शीला लेक मड़ी आवेल छे जे प्राक्रुत भाषामा लखायल छे आशीला लेक मा त्रण राजवियोंना लेक हो छे आ लेक राजा महक्षत्रप रूद्र दामानो लेक छे आ लेक मा मौरिय राजा चंद्रगुप्त ना राष्य पुष्य गुप्त द्वारा निर्माण करवामा आवेल सुदर्शन तड़ा एटलेके जड़ाश्रे अने अशोक ना राश्रिय यवन राजद्वारा सी चाई माटे तेमाथी नहरो काडवानी विगतो आपवामा आवेल छे जेस थलोए अशोक ना शीला लेखो मलया छे तेनी वधु माहिती माटे नक्षो 6.2 नो अभ्यास करवो विचारो नक्षानो अभ्यास करी तमारा शिक्षकनी मदद्थी नीचेना प्रश्नोना जवाब तमारी नोटबुक मा लखो अशोक ना शीला लेखो क्या थी मली आवेया छे आज स्थलो वर्तमां समयमा क्या आवेला छे तेशो धो धर्म प्रचारक तरेके अशोक अशोके देश भर्मा आवेला बौध तिर्थ धामोनी यात्रा करी यात्रा दर्म्यान बौध धर्मनों प्रचार करेो अशोके गौतम बुधना उपदेशों मा थी प्रेणा मिलदी ओतानी प्रजाने धमनों मार्ग बताव्वा पोताना सामराज्यम ठेर ठेर शिला लेखो अने संभा लेखो कोत्राव्या ते समयनी समस्यावन उके लाववा अशोके राज्यम धर्म खातानी रचना करी अखाताना उपरी तरिके निमाईल धम महमात्र नामना अधिकारी ये प्रजा मां बौध धर्मनों प्रचार करी, तेमनों नैतिक धुरण उचु लववानू कार्य करवानू हतु। अशोगी राज्यमां शिकार करवा पर प्रतिबंद फर्मावी, पशुओनी हिंसा बंद करावी। तेने गौतम बुध ना प्रेम, दया, करुणा, अहिंसा, सदाचार, अनुकंपा जेवा सिध्धान्तों ना प्रचार पर भार मुक्यों। उपदेशनी साथे साथे केटलीक लोकोपयोगी वातो पड़ शीला लेखो मां कोत्रावी। अशोक नो प्रजा जोग संदेश। 1. माता पितानी आग्न्यानू पालन करवू। 2. वडिलोनो आदर करवो। 3. पशुओनो वध न करवो। 4. बने तेटलो ओछो खर्च करवो। 5. गुरुनी सेवा करवी। 6. स्त्रियों अने नोकरों प्रत्ये मायाळू वर्तन राखवू। 7. ब्राम्मणों अने श्रमणों ने दान आपवू। 8. अन्या धमना मुख्य सिद्धान्तों समझवानों प्रयत्न करी तेनों आदर करवो। प्रवृत्ति 9. अश्योकना प्रजाजोक संदेशमा आपवामा आवेल विगतों मा थी। 9. कई विगतों वर्तमान समयमा प्रासंगिक छे। 10. सरकार विविध्योजनाओ नियमों सुधारा वगेरिनी माहिती लोकों ने कया-कया माध्यमों द्वारा आपे छे। 10. अश्योके इसविसन पुर्वे बसो 111 मा पाटली पुत्रमा मोगली पुत्त तिश्य तिसान अध्यक्षपदे त्रीजी बाउध परिशत बोलावी। 10. अपरिशतनों मुख्य हेतु बौध धर्ममा उभा थायला मत मतांतरों दूर करी धार्मिक एकता स्थापपानों हतो। 11. अश्योके भारतना कश्मीर, गांधार, चोल, पांड्य अने केरण राज्यों मा बौध धर्मनों प्रचार कर्यों हतो। 11. समराट अश्योके भ्रह्म देश, म्यानमार, सिलोन, श्रीलंका, सीर्या, इजिप्ट, मैसिडोनिया, वगेरे देशों मा धर्म प्रचार माटे धर्म प्रचारक मंड़ों मूख्यां। 11. अशोके पुत्र महेंद्र अने पुत्री संग मित्रा ने बौध धर्मना प्रचार माटे सिलोन मूख्यां हता। आम अशोके पोताना शासंदर्म्यान बौध धर्मने राज्याश्रै आपयों। अशोके धर्मप्रचार उप्रांद प्रजा कल्याणना कार्योपन कर्या हता। अशोके मानवने पशुवनी सारवारनी व्यवस्था करी। कुवा खोदाव्या, व्रुक्षो रोपाव्या, रस्ता बनाव्या अने विश्राम ग्रुहोंनु निर्मान कराव्यू। समराट अशोके राजगादी मिलव्वा, खटपटो करी, युद्धो द्वारा सामराज्यनों विस्तार करी, महा सामराज्यनु निर्मान कर्यू। महत्व कांग्षा पूरी कर्वा कलिंग पर चड़ाई करी, युद्धमा थैल खुवारी जोई तेनों रदै परिवर्तन थता, ते बौध धर्मनों प्रचारक अने उपदेशक बनी गयो। धर्म प्रचारर थे विदेशों मा थायला प्रचारक मंड़वे त्यां भारतिय संस्कृतिनी सुवास्फेलावी। अशोक ना गुणों अने तेना कार्योंने लिधे ते इतिहास मा महान राजवी तरीके स्थान धरावे छे। इस्वी संपूर्वे बसो बतरीस मा समराट अशोक नू अवसान थायों। तेने चत्रिस वर्ष शासन करियों। मौर्य युग नू वहिवटी तंत्र। चंद्रगुप्त मौर्य है विशाल सामराजेनू निर्मान करियों। तेनो विस्तार समराट अशोके करियों। विशाल मौर्य सामराजेना विभाग पाडी तेनो सुव्यवस्थित वैवट्चा लाववा माटेनू आयोजन। चंद्रगुप्त ना मुख्य मंत्री अने प्रखर राजनितिग्य विश्णों गुप्त चानक्य इटले के काउटिल्य द्वारा करवामा आवियों हतू। आ समय मा वैवटी तंत्रना त्रण विभागो इटले के अंगो हता। केंद्रिय, प्रांतिय, प्रादेशिक इटले के स्थानेक। अ केंद्रिय वहिवटी तंत्र समराट, राजा, शासन व्यवस्थामा केंद्रस्थाने हतो। ते सामराजयनों वहिवटी, लशकरी अने न्याय तंत्रनों वडो हतो। तेनु पद वंश परंपरागत हतूं. पाटली पुत्र अने तेनी आजुबाजुनो प्रदेश समराटना सिध्धा अंकुष हे ठढ़ हतो. ते मंत्रियों अने उच अधिकारियों नी मदथी वहिवट चलावतो. चानक्य कउटिल याए कुल अढ़ार खाताओ दर्शाव्या छे. जे माथी मुख्य खाताओ अने तेना उपरी वडा नीचे मुझब छे. ख्रम खातूं विभाग उपरी वडा एक खेती विभाग सिता अध्यक्ष बै लशकर खातूं सेनानी त्रण न्याय खातूं प्रदेश्त्री मुख्य नायाधीश चार व्यापार खातूं पने अध्यक्ष पांच दफ्तर मंडल अक्षपटल रेकॉड खातूं महा छ मुद्रा पासपोर्ट खातूं मुद्रा अध्यक्ष ब प्रांतिय वहिवटी तंत्र विशाल मौर्य सामराज्य ने वहिवटी सरलता खातर पांच विभाग मा वेज़्वामा आवियू हतूं प्रांत मंडल विभागना वडा तरीके राज्यपाल राश्विय हतों आपद पर मोटे भागे राजकुमारों नी निम्लुक करवामा आवती राज्यपालनु कार्य समगर प्रांत मां शांति वियवस्थानी जालवने करवी, करवेरा उग्राववा, राजाना आदेशोंनु पालन गराववूं अने प्रांत मां बनता बनावोनी समराड इटलेके केंद्रने सतत वाकेफ राखवानूं हतूं क प्रादेशिक स्थानिक वैवटी तंत्र वैवटी सरणता माटे कोई पन प्रांतने आहार जिल्ला स्थानिय अने आहारने प्रदेश संग्रहन तालुकामा वेंचवामा आवतो अहार नो अधिकारी राजुक अहारपती के स्थानिक अने प्रदेश नो अधिकारी प्रादेशिक गोप कहवातो वैवटी तंत्रनु नानामा नानु एकम ग्राम हतुं तेनो उप्री ग्रामिन कहवातो ગाम ના ચુટાયલા સભ્યોની સમીતીની મદથી ગ્રામીણ ગ્રામનો વહિવટ ચલાવતો सम्राट अशोग ना उत्राधिकारियों तथा मौर्य वंशनु पतन सम्राट अशोग ना मृत्युबा तेना उत्राधिकारियों विशे ब्राम्मन, जैन अने बौद ग्रंथों मा थी जुदी-जुदी महिती मले छे पुराणों मा अपेल महेती मुझब मौर्य वंश मा थाई गयल कुल नव के दस राजावे, कुल मली 137 स्वर्ष शासन कर्यूं हतूं बौध ग्रंथों मा जणाव्या मुझब अशोक पची अनुक्रमे, कुणाल, संप्रती, शाली सुक, जैलोक, दश्रत, देव वर्मा, शत धन्वा अने बुरुद्रत राजाव थाई गया मौर्य वंशना अन्तिम राजा बुरुद्रत ना निर्बळ शासन नो लाबलै तेना सेनापती पुष्य मित्र शुंगे लश्करी कवाय जोवाना बहने बोलावी तेनी हत्या करी आम इस विशन पुर्वे एकसो पंच्याशी मा पुष्य मित्र शुंगे मगदनी गादी पर शुंग वंशनी स्थापना करी मौर्य वंशनो अन्ताणेयों आपेला विकल्पो माई